नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel Dev MTR. ये है new Yamaha Fascino 125 BS6 का hybrid वेरिएंट। तो yamaha ने fascino 125 को hybrid वेरिएंट में न्यूली लॉन्च किया है मोबाइल Bluetooth कनेक्टिविटी और कई स्मार्ट फीचर्स के साथ। तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इसके प्राइस, फीचर्स और माइलेज के बारे में। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं इसके फ्रंट से। तो यहाँ पर इसकी जो हेडलाइट है वो कम्प्लीटली चेंज कर दी है। अब इसमें आपको फुली एलईडी सेटअप देखने को मिलता है और यहाँ पर आपको क्रोम का एलिमेंट और यहाँ पर आपको ब्लैक ग्लॉसी फिनिश मिल जाती है और यहाँ पर आपको ब्लू कोर hybrid का स्टिकर मिल जाता है, जैसा कि ये hybrid वाला मॉडल है। और यहाँ पर आपको एलईडी डीआरएल मिल जाती है और ऊपर की साइड में और नीचे की साइड में आपको जो है फुली एलईडी सेटअप देखने को मिल जाता है और जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है। और नीचे की साइड में चलें तो यहाँ पर इसके एप्रन के ऊपर आपको जो है नंबर प्लेट का ऑप्शन और नीचे आपको yamaha का लोगो देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर आपको फाइबर की बॉडी मिलती है फ्रंट की तरफ। और इसके इंडिकेटर की बात करें तो यहाँ पर आपको हेलोजन टाइप के इंडिकेटर मिल जाते हैं और साइड में आपको जो है क्रोम के एलिमेंट मिलते हैं, जिसका लुक काफ़ी शानदार दिया गया है। और इसके फ्रंट का जो मडगार्ड है वो आपको मेटल के रूप में मिलता है, जिसके साइड में आपको यूबीएस का लोगो मिल जाता है। इसके फ्रंट में आपको यूनिफाइड ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है। इसकी आगे और पीछे की दोनों ब्रेक एक साथ काम करती हैं और नब्बे नब्बे बारह का टायर साइज मिल जाता है। फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक मिल जाती हैं और बारह इंच के ब्लैक कलर के एलॉय व्हील मिल जाते हैं और टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाते हैं। तो अब बात करें इसके मीटर कंसोल की, तो इसमें आपको डिजिटल टाइप का मीटर कंसोल देखने को मिलता है और ऊपर की साइड में आपको yamaha का लोगो और साइड में आपको engine malfunction indication, power assist indication, eco mode indication, turn signal indication और इसके दूसरी साइड में आपको ऑटो मोड इंडिकेशन लाइट और मेन हेडलाइट इंडिकेशन लाइट देखने को मिल जाती हैं। और इसकी डिस्प्ले में आपको जो है फ्यूल की रीडिंग और किलोमीटर की रीडिंग और किलोमीटर पर आवर स्पीड की रीडिंग देखने को मिल जाती है। जैसा कि इस स्कूटर में आपको मोबाइल Bluetooth कनेक्टिविटी का भी ऑप्शन दिया गया है, आप अपने मोबाइल को भी कनेक्ट कर सकते हैं इस स्कूटर से। और यहाँ पर आपको क्रोम के साइड मिरर मिल जाते हैं और यहाँ पर आपको low beam, high beam indicator और हॉर्न का स्विच मिल जाता है। दूसरी साइड में चलें तो यहाँ पर आपको ऑटो मोड का स्विच, मैन हेडलाइट और सेल्फ का स्विच मिलता है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। अब इसके साइड प्रोफाइल की बात करें तो यहाँ पर इसका जो डिजाइन है वो काफ़ी यूनिक बनाया गया है। इसके बॉडी में कोई भी चेंजेस आपको देखने को नहीं मिलता है, जैसा कि इसके जो ग्राफिक्स हैं वो कम्प्लीटली चेंज कर दिए हैं। और इसके साइड पैनल की तरफ देखोगे तो यहाँ पर इसकी जो डिजाइन है वो भी काफ़ी यूनिक दी गई है। 145 mm की यहाँ पर आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है और यहाँ से आप इसके जो है लेग स्पेस एरिया को देख सकते हो जो कि काफ़ी बड़ा मिल जाता है। और यहाँ पर आपको एक कैरी हुक मिल जाता है और यहाँ पर आपको की पॉइंट मिल जाता है। यहीं से आप इसके बूट स्पेस को ओपन कर सकते हैं। और यहाँ से आप इसके साइड पैनल के ऊपर देखोगे तो यहाँ पर आपको क्रोम का एलिमेंट मिल जाता है और यहाँ पर आपको पिलियन के लिए एडजस्टेबल फुटरेस्ट और इसके बैक साइड की तरफ आपको जो है fascino का थ्री में लोगो मिल जाता है जो कि काफ़ी शानदार लग रहा है। और यहाँ पर आपको जो है एग्जॉस्ट की जो डिजाइन है वो भी काफ़ी यूनिक दी गई है, जिसके ऊपर आपको फाइबर की प्लेट मिलती है, मेटल की नहीं मिलती है। और इसकी सीटिंग की बात करें तो इसकी जो सीटिंग की जो क्वालिटी है वो भी काफ़ी अच्छी दी गई है और काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी की यहाँ पर आपको सीट मिल जाती है। इसके रियर की साइड में आपको एक ब्लैक कलर का ग्रैब हैंडल मिल जाता है जो कि मैट ब्लैकनेस में दिया गया और यहाँ भी आपको थोड़ी सी मैट ब्लैकनेस मिल जाती है।
और इसके ऊपर आपको yamaha का लोगो और नीचे की साइड में आपको जो है टेल लाइट मिल जाती है, जो कि काफ़ी लॉन्गेट दी गई है। टेल लाइट आपको जो है एलईडी में मिल जाती है और इसकी जो इंडिकेटर है वो आपको हेलोजन में मिल जाते हैं। और यहाँ से आप इसकी पीछे वाली डिज़ाइन को देख सकते हो, जो कि काफ़ी यूनिक सी डिज़ाइन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। और जो कि और इसके ऊपर आपको जो है fascino का थ्री में लोगो और यहाँ भी आपको दोनों साइड में रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं और यहाँ भी आपको जो है क्रोम का एलिमेंट मिल जाता है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इसके बूट स्पेस की। तो सबसे पहले हम इसकी जो है चाबी से इसके बूट स्पेस को ओपन कर लेते हैं। तो ये है इसका बूट स्पेस जो कि 21 लीटर का इसमें मिल जाता है और यहाँ पर आपको एलईडी बूट लाइट और मोबाइल चार्जिंग पोर्ट की कोई भी सुविधा नहीं मिलती है। इसमें आपको hybrid का सिस्टम दिया गया है और यहाँ पर आपको 5.2 लीटर की फ्यूल टैंक की कैपेसिटी मिल जाती है और यहाँ से आप इसकी सीट को देख सकते हो जो कि काफ़ी चौड़ी दी गई है। और इसके नीचे की साइड में चलें तो यहाँ पर आपको side stand engine cut off का स्विच मिल जाता है। अगर इसका साइड स्टैंड लगा होगा तो इसका जो इंजन है वो स्टार्ट नहीं होगा और यहाँ पर आपको मैन स्टैंड भी मिल जाता है। अब इसके रियर व्हील की बात करें तो यहाँ पर आपको 110 90 10 का टायर साइज मिल जाता है, 10 इंच के ब्लैक कलर के एलॉय व्हील और यहाँ पर आपको 130 mm की ड्रम ब्रेक और यूनिट स्विंग टाइप के सस्पेंशन मिल जाते हैं। और बात करें इसके इंजन और पावर की तो इसमें दिया है 125 सीसी का air cooled four stroke S O S C two valve B S six का इंजन। इसकी मैक्सिमम पावर है 8.2 पी एस की, 6500 आरपीएम पर इसका मैक्सिमम टॉर्क है 10.3 एनएम का 5000 आरपीएम पर। इसका कर्व वेट है 99 केजी। इसके एडिशनल फीचर्स की बात करें तो इसमें आपको मिल जाता है smart motor generator system, side stand engine cut off switch, hybrid power assist, quit engine start and automatic start and stop system, mobile Bluetooth connectivity with Yamaha motorcycle connect X app. तो अब बात करें इसके प्राइस की तो yamaha Fascino 125 hybrid के डिस्क वेरिएंट की ऑन रोड कीमत है सत्तानवे हज़ार दो सौ रुपये, ninety seven thousand two hundred rupees. ये ऑन रोड कीमत मैंने आपको बताई है TANUSHKA AUTO YAMAHA Madhyamgram Kolkata showroom की। शोरूम की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर आप अदर स्टेट से हैं और इसकी ऑन रोड कीमत जानना चाहते हैं तो आप अपनी सिटी का नाम कमेंट कर देना, मैं आपको आपकी सिटी का ऑन रोड प्राइस रिप्लाई करके बता दूंगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आएँ तो Devmtr चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ ही साथ प्रेस कर देना बेल आइकन को। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।